Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. मेरा नाम मोनिका है और आज हम करेंगे सामाजिक विज्ञान की WORKSHEET NUMBER 8। और आज का उप विषय भी है आपका itihaas की समझ, और ये है आज भाग 3। ठीक है, तो हमने पहले भी पहले दो भागों में itihaas के बारे में जाना और सब कुछ हम संक्षिप्त में आपको उसमें बताया गया है itihaas क्या है, उसको जानना ज़रूरी क्यों है और हमारे भारत के itihaas में क्या-क्या हुआ, कैसे यूरोपीय जो है व्यापारी वो भारत में आए, कहाँ आए, वो सब आपको बताया गया था। आज हम उसके आगे पढ़ेंगे। आज की डेट है 24 JULY 2021। चलिए प्यारे बच्चों, आपके परिवार, आस पड़ोस से लेकर पूरे विश्व में जो भी घटनाएं आज हो रही हैं उन सभी का कारण भूतकाल या itihaas में छिप ही छिपा है और इन्हीं घटनाओं के आधार पर भविष्य रचा जाएगा। मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, ये itihaas हम इसलिए नहीं पढ़ते सिर्फ क्योंकि ये हो चुका है और हमें जानना है। मैंने आपको ये बताया था कि जो itihaas में घटनाएं होती हैं वो कहीं ना कहीं हमारे वर्तमान को, आने वाले भविष्य को प्रभावित करती हैं। किसी भी समय होने वाली कोई भी घटना किसी न किसी पहले घटी घटना का परिणाम होती है या भविष्य की घटना का कारण बनती है। itihaas केवल भूतकाल को जानने के लिए ही नहीं, मतलब जो पहले हो चुका है उसको जानने के लिए ही नहीं, बल्कि भविष्य को संवारने का भी माध्यम है। तो हम अपने itihaas में हुए गलतियों से बहुत कुछ सीख सकते हैं। जैसे हम अपने जीवन में जब कुछ करते हैं और हमें लगता है हमने गलत किया है तो हम उसको सुधारने की कोशिश करते हैं ना, ऐसे ही हमारे देश का itihaas, हमारे राज्य का itihaas, हमारे क्षेत्र का itihaas, हमारे पूरे विश्व का itihaas में हम सबके itihaas से कुछ ना कुछ सीख सकते हैं। ठीक है, और अपने भविष्य को उसी तरह से संवार सकते हैं कि हम पहले जैसी जो गलतियां दूसरों ने करी या हमने करी वो हम ना करें। ठीक है, सतारहवीं शताब्दी में यूरोपीय व्यापारी भारत आए और धीरे-धीरे भारत में व्याप्त राजनीतिक अस्थिरता का लाभ उठाकर राजनीतिक प्रभाव बढ़ाने लगे। अब ये सब तो आप जानते ही होंगे कि अगर हम बोलते हैं ना कि घर में अगर लड़ाई चल रही हो, झगड़ा चल रहा हो, बाहर वाले उसका फ़ायदा उठाते हैं। सुना होगा आपने ये बात, है ना। तो क्या होता है इसमें, क्या हुआ था सतारहवीं शताब्दी में, यहाँ भारत में अंदर ही अंदर हमारे जो हमारे देश में उस समय में झगड़े हो रहे हैं। ठीक है, कहीं ना कहीं जो लोग हैं वो अपने पुराने राजाओं के कंट्रोल से, उनके कंट्रोल से निकलना चाह रहे हैं। ठीक है, अपने राज्य स्थापित करना चाह रहे हैं, अपना क्षेत्र बनाना चाह रहे हैं, अपनी हुकूमत चाह रहे हैं। तो जब आपस में लोग, अपने ही लोग, क्योंकि अपने ही लोग हैं वो सारे भारत के ही हैं, वो अपने ही लोग आपस में लड़ रहे हों, बाहर वाले आके उसका फ़ायदा उठाएंगे ना, है ना। वो देखेंगे कोई कमज़ोर कड़ी और बोलेंगे कि चलो इसका फ़ायदा उठाएं। तो अंग्रेज़ों ने वही किया, व्यापारियों ने वही किया। ठीक है, वो व्यापार करने आए थे लेकिन वो यहाँ के राजनीतिक ठेकेदार बन गए, है ना। उन्होंने यहाँ पर हुकूमत शुरू कर दी। ठीक है, क्योंकि उनको ऐसी सिचुएशन मिल गई, ऐसे उनको हाँ, अवसर मिल गए उनको ऐसे करने के लिए, ठीक है ना, क्योंकि आपस में ही हमारे यहाँ की राजनीतिक जो अस्थिरता है वो बहुत ज़्यादा व्यापक हो चुकी थी। कैसे व्यापक हो गई थी? सतारहवीं शताब्दी में यहाँ पे किसका साम्राज्य चल रहा था उस समय? मुगल साम्राज्य। मुगल साम्राज्य के विघटन के साथ धीरे धीरे अब वो टूटना शुरू हो गया था, ठीक है। अब वो इतना पावरफुल नहीं रहा था जितना अकबर, औरंगजेब, शाहजहाँ के अंदर था, ठीक है। मुगल साम्राज्य के विघटन के साथ क्षेत्रीय शक्तियों जैसे मराठों, सिखों, जाटों, बंगाल और अवध के नवाबों, रोहिलों का मार्ग प्रशस्त हुआ। तो अब ये क्षेत्रीय शक्तियां उभर के बाहर आ रही हैं। ये जो पहले की हुकूमत है मुगल साम्राज्य, उसके साथ झगड़ा कर रही हैं, उनके खिलाफ खड़ी हो रही है, उनके विरुद्ध खड़ी हो रही है, है ना, उनकी हुकूमत को नहीं मान रही है। और इसी का फ़ायदा कौन उठा रहे हैं? बाहर के जो है यूरोपीय व्यापारी। जो विदेशी व्यापार करने आए थे मौका देखकर मालिक बन गए, ठीक है ना। दो बिल्लियों के झगड़े में बंदर रोटी ले गया। वर्चस्व की होड़ में अंग्रेज विजेता बनकर उभरे। 200 वर्ष से भी कम समय में अधिकांश भारत पर उनका नियंत्रण हो गया। तो उनको लगभग 200 वर्ष में पूरे भारत में उन्होंने अपना नियंत्रण कर लिया। धीरे धीरे उन्होंने शुरू करा, बंगाल, बिहार, उड़ीसा से शुरू करा उन्होंने नियंत्रण, और धीरे धीरे वो पूरे भारत में फैल गए, ठीक है। इसे विदेशी वर्चस्व को, इसी विदेशी वर्चस्व को मंगल पांडे, बख्त खान, बेगम हजरत महल, रानी लक्ष्मीबाई, तात्या टोपे जैसे नायकों ने, नायक कौन होते हैं? हीरोज, उन्होंने 1857 के विद्रोह द्वारा उखाड़, उखाड़ो ना, उखाड़ने का प्रयास किया। ये उखाड़ो ना लिखा है, उखाड़ने का, ठीक है, जो अंग्रेजों द्वारा बड़ी बेरहमी से कुचल दिया गया। तो अठारह सौ सत्तावन का जो हमारा विद्रोह था उसको हम अपने स्वतंत्रता, पहला स्वतंत्रता संग्राम कहते हैं। मतलब हमारी जो, अ, राष्ट्रवाद की जो पहली लड़ाई थी उसको कहते हैं अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को, ठीक है। उसमें इन सब लोगों ने बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया था। ये कुछ नाम है, ये कुछ नायक हैं उस अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के, ठीक है। लेकिन क्या हुआ, अंग्रेज़ों ने उस क्रांति को दबा दिया क्योंकि सब एकजुट नहीं हो पाए थे पूरी तरह से। पूरे भारत में हर व्यक्ति एकजुट होकर उस क्रांति में हिस्सा नहीं ले रहा था, अपने अपने क्षेत्र में ये सब लोग लगे हुए थे, ठीक है। और हमें ज़रूरत उस, उस समय थी एकजुट खड़े होकर लड़ने की, एक ही एनिमी से, एक ही दुश्मन से, ठीक है। वो हम कर नहीं पाए थे। इसके बाद ब्रिटिश साम्राज्य में भारत का समावेश कर दिया गया। समस्त भारत पर ब्रिटिश शासन होने से भारत अनायास की ही एकता के सूत्र में बंध गया। अब क्या हुआ इसमें कि जब हम एक ही प्रशासन के अधीन आ गए, भारत एक ही प्रशासन के अधीन आ गया, तो उसके बाद क्या हो गया कि वो एक सूत्र में बन गया, मतलब कि एक ही तरह के नीति कानून चलेंगे अब उनके, किसके, ब्रिटिशर्स के, ठीक है।
रेल तथा पाश्चात्य शिक्षा ने इस एकता की नींव को और अधिक ठोस बना दिया। तो रेलवेज बना दिए गए और रेलगाड़ियाँ या रेल मार्ग जो हैं वो क्या करते हैं, रेल मार्ग देश के या किसी क्षेत्र के एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र को जोड़ते हैं, ठीक है। और साथ ही साथ जो शिक्षा की प्रणाली थी वो भी उन्होंने एक प्रणाली बना दी कि पूरे भारत में ये चलेगी, ठीक है। राजा राम मोहन रॉय, स्वामी दयानंद सरस्वती तथा स्वामी विवेकानंद जैसे सामाजिक सुधारकों के कार्यों से भारत की स्वावलंबी ग्रामीण अर्थव्यवस्था नष्ट होने, ब्रिटिश शासन की अनर्थकारी आर्थिक नीतियों के दुष्परिणामों के साथ देश में मध्य वर्ग के उदय होने से राष्ट्रवाद की भावना का तेजी से विकास हुआ। तो राष्ट्रवाद की जो भावना है वो क्यों शुरू हुई सबसे पहले? क्योंकि हम एक दुश्मन के, एक ब्रिटिश शासन के विरुद्ध थे, हमें वो पसंद नहीं था क्योंकि हमारा वो लोग हमारे लोगों पर अत्याचार कर रहे थे, हमारी अर्थव्यवस्था को बिगाड़ रहे थे, ठीक है। हमारी अर्थव्यवस्था जो है वो बिगड़ रही थी, हमारी स्वा-, स्वावलंबी ग्रामीण अर्थव्यवस्था, हमारी खुद की जो जिस हम जिस पर खुद निर्भर थे, हम किसी पर निर्भर नहीं थे उस समय, ठीक है। और अनर्थकारी उनकी आर्थिक नीतियाँ थी ब्रिटिशर्स की, ठीक है, जिससे कि हमारे यहाँ के जो उद्योग हैं वो बिल्कुल नष्ट हो गए, ठीक है। और जो मध्य वर्ग के हैं लोग हैं उनका उदय हुआ। मध्य वर्ग मिडिल क्लास लोग कौन हैं? शिक्षित वर्ग था ये, ठीक है। शिक्षित वर्ग था जो अपने साथ नए विचारधाराएं लेकर आए और ऐसी विचारधाराएं लेकर आए जिससे उन्होंने सवाल खड़े करने शुरू कर दिए। सवालों का खड़े होने से क्या होता है, लोगों के मन में भी फिर सवाल आते हैं और लोग जब सवाल करते हैं मतलब कि वो किसी एक प्रशासन के विरुद्ध भी खड़े हो सकते हैं। तो यही हुआ, ठीक है। राष्ट्रवाद की भावना तेजी से विकास हुआ। आर्य समाज, प्रार्थना समाज, अलीगढ़ आंदोलन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, होम रूल लीग जैसी संस्थाओं से लगभग पूरे देश में राष्ट्र भावना का संचार हुआ। तो ऐसी ये जो आ, क्या कहते हैं संस्थाएं हैं, इन्होंने भी राष्ट्र भावना का संचार करा, ठीक है। बाल गंगाधर तिलक, बिपिन चंद्र पाल, गोपाल कृष्ण गोखले, महात्मा गांधी, सुभाष चंद्र बोस, लाला लाजपत राय, जवाहरलाल नेहरू, चंद्रशेखर आज़ाद, भगत सिंह, अशफाकुल्ला खान जैसे नेताओं और क्रांतिकारियों ने देश की स्वतंत्रता के लिए लंबा संघर्ष किया। इन सब के संयुक्त प्रयास से हम वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में हमें स्वतंत्रता मिली, ठीक है ना। तो ये सब जो नाम हैं ये भी हमारे नायक ही हैं, ये सब नायक हैं हमारे, है ना, हमारे स्वतंत्रता संग्राम के नायक हैं ये, इनकी वजह से हमें स्वतंत्रता प्राप्त हुई है, ठीक है। और ये कुछ तस्वीरें दी गई हैं, ये राजा राम मोहन राय हैं, ब्रह्मो समाज की स्थापना इन्होंने की थी। ये बाल गंगाधर तिलक हैं, इनके बारे में भी आपने सुना होगा, ठीक है।
और ये हैं सुभाष चंद्र बोस। ठीक है, सुभाष चंद्र बोस ने क्या कहा था? तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। ठीक है ना, ये इतने ज़्यादा भारत की स्वतंत्रता के लिए प्रेरित थे कि इन्होंने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को भी छोड़ दिया। ठीक है, उस समय में ये प्रेसिडेंट भी बने थे, उसके अध्यक्ष बने थे और उन्होंने उसको छोड़ दिया और उसके बाद उन्होंने अपने ही स्तर पर अपने आप, ठीक है, अपनी एक आर्मी का गठन किया जिसको हम बोलते हैं आज़ाद हिंद फौज, और स्वतंत्रता की लड़ाई लड़ी। ठीक है, तो ये कुछ नाम हैं, ऐसे और भी बड़े सारे नाम हैं, आप जानते ही होंगे। ठीक है, आपको उसका एक प्रश्न भी करना है अभी। प्यारे बच्चों, अपने देश के गौरवशील अतीत को याद करते हुए और पिछली गलतियों से सबक लेते हुए हमें अब अपना वर्तमान बेहतर करना है और स्वर्णिम भविष्य की योजना बनानी है। स्वर्णिम भविष्य, गोल्डन फ्यूचर। ठीक है, है ना itihaas की यात्रा रोचक? itihaas की यात्रा बहुत रोचक है अगर हम उसको सही मायने में एक कहानी की तरह पढ़ते हैं और हमें उससे सीखने को बहुत कुछ मिलता है। ठीक है, तो इसलिए ये WORKSHEET आपको कह रही है कि आप अपनी गलतियों को सुधारें और अपने आज को, अपने वर्तमान को बेहतर बनाएं। ठीक है, चाहे वो हमारे देश का itihaas हो या किसी और अन्य देश का itihaas हो, हर किसी से हम कुछ ना कुछ ज़रूर सीख सकते हैं। आइए इसके प्रश्न उत्तर देखते हैं। पहला प्रश्न है, itihaas हमारे वर्तमान और अतीत को किस प्रकार प्रभावित करता है? इसका उत्तर है, किसी भी समय होने वाली कोई भी घटना किसी न किसी पहली घटी घटना का परिणाम होती है या भविष्य की घटना का कारण बनती है। ठीक है, और दूसरा पॉइंट है इसका, itihaas केवल भूतकाल को जानने के लिए ही नहीं, मतलब जो पिछला हो चुका है उसको जानने के लिए ही नहीं, बल्कि भविष्य को संवारने का भी एक माध्यम होता है। Let's look at number 2। यूरोपीय व्यापारी भारत में अपना राजनीतिक प्रभाव जमाने, जमाने में सफल क्यों हो गए? इसका पहला पॉइंट है, यूरोपीय व्यापारियों ने भारत में राजनीतिक अस्थिरता का लाभ उठाकर राजनीतिक प्रभाव को बढ़ाने लगे। इसका एक और पॉइंट है, मुगल साम्राज्य का जब विघटन हो गया था, विघटन मतलब कि वो जब बिखरने लग गया था, ठीक है, वो एक नहीं रहा था, उसका भी, वो भी एक मुख्य कारण था जिससे कि राजनीतिक अस्थिरता बढ़ गई और जो क्षेत्रीय शक्तियां हैं जैसे मराठा, सिख, जाट, वो उभरे इस समय में। ठीक है, तीसरा प्रश्न है, भारत में राष्ट्रीय आंदोलन के उदय के विभिन्न कारणों पर प्रकाश डालिए। इसके 5 पॉइंट्स हो सकते हैं। नंबर 1, ब्रिटिश शासन की अनर्थकारी आर्थिक नीतियाँ। ऐसी अनर्थकारी आर्थिक नीतियाँ थी जिसने भारत की जो अर्थव्यवस्था है उसको पूरा तहस नहस कर दिया, इसलिए हम उसको अनर्थकारी आर्थिक नीतियाँ कह रहे हैं। और ब्रिटिश शासन ने ऐसी आर्थिक नीतियाँ बनाई जिससे उन्हीं को बस फ़ायदा होता जा रहा था।
दूसरा है जिसके परिणाम स्वरूप क्या हुआ, जो भारत की स्वावलंबी ग्रामीण अर्थव्यवस्था थी वो नष्ट हो गई। स्वावलंबी मतलब जो खुद पर निर्भर थी, किसी और पर निर्भर नहीं थी, ठीक है, अपने में परिपूर्ण थी। तो ऐसी ग्रामीण अर्थव्यवस्था थी हमारी जो नष्ट हो गई। तीसरा है शिक्षित मध्यवर्गीय भारतीयों का उदय होना। ये ऐसे मध्यवर्गीय भारतीय थे, ऐसा वर्ग था ये मिडिल क्लास का जो शिक्षित थे, वो अपने साथ नई विचारधाराएं लेकर आए, ऐसी विचारधाराएं लेकर आए जिससे लोगों के मन में भी सवाल उठे और उन्होंने सवाल करने शुरू कर दिए जो गलत हो रहा था उसके विरुद्ध, मतलब कि ब्रिटिश शासन के विरुद्ध, ठीक है। और आज़ादी की बातें करने लग गए, राष्ट्र राष्ट्रीय आंदोलन की बातें करने लगे, राष्ट्रवाद की बातें करने लग गए, क्या सही है क्या गलत है उसकी बातें करने लग गए। तो इससे भी क्या होता है, राष्ट्रीय आंदोलन जो है वो लोगों में पनपता है, राष्ट्रवाद की भावना पनपती है। चौथा पॉइंट है, अब कुछ समाज सुधारक हैं ये, राजा राम मोहन रॉय, दयानंद सरस्वती, इन जैसे समाज सुधारकों के कार्यों से लोग बहुत प्रेरित हुए, ठीक है। इन्होंने जो समय में जैसे कि भारतीय शिक्षा पर जोर दिया, ठीक है, भारतीय रीति रिवाजों पर जोर दिया, लेकिन जो दकियानूसी हमारे ख्यालात थे, जो कुछ प्रथाएं थी उसके विरुद्ध बोले, ठीक है, जैसे सती प्रथा हो गई, ठीक है, और फिर उन्होंने बोला कि शिक्षा जो है वो बहुत आवश्यक है। तो ऐसी ऐसी चीज़ों के बारे में उन्होंने बताया जो समाज सुधारक थे और जिससे समाज में नए विचार पैदा हुए। पांचवा पॉइंट है, कुछ ऐसी संस्थाएं हैं जैसे कि आर्य समाज, प्रार्थना समाज, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, होम रूल लीग जैसी संस्थाएं, इन्होंने राष्ट्रीय भावना का संचार किया, ठीक है ना, क्योंकि इन सब संस्थाओं ने लोगों को राष्ट्रीय भावना का जो एक मकसद है या कैसे उत्पन्न कैसे पनपती है राष्ट्रीय भावना, वो उसको दिखाया, उसको मार्ग दिखाया, ठीक है। फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं, भारत के स्वतंत्रता संग्राम के नायकों के बारे में जानकारी जुटाइए। नायक मतलब हीरोज, ठीक है। आप जानते हैं हमारे जो स्वतंत्रता संग्राम में बहुत से ऐसे लोग हैं, बहुत से ऐसे नाम हैं जो मतलब हम सब जानते भी हैं, उनके बारे में हमने बहुत सुना है और उनके बिना शायद हम आज एक स्वतंत्र देश ना होते। और इसको हासिल करने में कईयों को बहुत संघर्ष करना पड़ा और उनके कुछ नाम हैं और उनके कुछ कार्य हैं या उनके बारे में कुछ मैंने यहाँ पे जुटाई हैं चीज़ें। आप अपने पसंद के, अपने स्वतंत्रता संग्राम के हीरो, अपने नायक, ठीक है, या नायिका, उनके बारे में ज़रूर लिखिए, ठीक है। मैंने यहाँ पे तीनों, तीन के बारे में लिखा है, आप उससे ज़्यादा भी लिख सकते हैं या कोई और भी लिख सकते हैं खुद ढूंढ कर, ओके। मैंने ऐसे टेबल बनाया है, आप भी टेबल बना सकते हैं। लेफ्ट साइड पे मैंने नाम लिखा है और राइट साइड पे उनके बारे में कुछ लिखा है। जैसे पहला है सुभाष चंद्र बोस, इनके नाम से तो हर कोई वाकिफ़ है। सबसे पहला पॉइंट इनका मैंने ये लिखा है कि इन्होंने आज़ाद हिंद फौज की स्थापना की थी, ठीक है। उसके बाद दूसरा पॉइंट है, उनके प्रसिद्ध नारे लिखे हैं मैंने कुछ, जैसे कि तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, और एक और इनका नारा था जय हिंद, और एक इनका नारा था दिल्ली चलो।
नेक्स्ट है चंद्रशेखर आज़ाद। ये 1920-21 में जब गांधी जी के असहयोग आंदोलन से सब पहले ये जुड़े थे स्वतंत्रता आंदोलन में। उसके बाद एक जो काकोरी हत्याकांड था, काकोरी षड्यंत्र था 1925 का, तो रामप्रसाद बिस्मिल के नेतृत्व में उन्होंने इस षड्यंत्र में भाग लिया था। आपने शायद मूवी देखी होगी, भगत सिंह की एक दो मूवीज़ आई थी, उसमें चंद्रशेखर आज़ाद जी के भी एक रोल दिखाया था जिसमें पूरा ये काकोरी षड्यंत्र भी दिखाया था और कैसे फिर वो अंग्रेज़ों से बचकर भागते हैं और भाग जाते हैं और ख़ुद को फिर वो मार लेते हैं, अगर आपने ये देखा हो तो। काकोरी षड्यंत्र क्या था, अगर आप पता लगा सकते हैं तो नीचे मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना, ठीक है। लास्ट मैंने लिखा है मंगल पांडे के बारे में, इनका नाम भी आपने सुना होगा। मंगल पांडे ने 1857 की जो क्रांति है उसकी शुरुआत की थी। मंगल पांडे ने जो गाय की चर्बी मिले कारतूस होते हैं उनको मुंह से काटने को मना कर दिया था और इस बगावत के लिए अंग्रेज़ों ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया और फांसी दे दी। तो कारतूस क्या मतलब जो गोली, जो बारूद डलता है ना उसमें, गोली में, बंदूक में, है ना, वो जो था वो कहते हैं कि जो उसको बाइट करके उसको काटना होता है मुंह से और फिर उसको डालेंगे उसमें बंदूक में तो वो चलेगी। लेकिन ऐसा माना जाता है कि जो वो कारतूस है ना वो गाय की और सुअर की चर्बी से बना था। अब मंगल पांडे थे हिंदू और इसलिए वो ये नहीं करना चाहते थे, वो नहीं अपने मुंह में वो लगाना चाहते थे गाय का मांस, चर्बी को, और इसलिए उन्होंने बगावत कर दी, उन्होंने मना कर दिया करने से। और इसको अंग्रेज़ों ने एक बगावत के रूप में देखा कि कैसे हमारी हुकूमत को, हमारे निर्णय को मना कर सकता है कोई, और उन्होंने उसको गिरफ्तार कर लिया और उसके बाद उनको फांसी की सज़ा दे दी। लेकिन इस कदम से, उनके मंगल पांडे के इस कदम से, इस पहल से, इस मना करने से और भारतीयों के बीच जो है वो देशभक्ति की भावना जागी और अंग्रेज़ों के विरुद्ध वो खड़े हुए और उन्होंने पहला जो हमारा एक कहते हैं कि अठारह सौ सत्तानवे का हमारा पहला स्वतंत्रता संग्राम इसको मानते हैं, उसमें लोगों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया, लेकिन हम इतने सफल नहीं हो पाए, ठीक है।
मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और मैं आपको मिलूंगी अब नेक्स्ट WORKSHEET के साथ या कोई न्यू असाइनमेंट या एक्टिविटी के साथ Social Science की। I will see you next time. Bye bye, take care of yourself.